चांद को लेकर इनसानों ने कई उपमाय गढ़ी है तो वहीं चांद पर जीवन की संभावनों पर भी वेग्यानिक लगातार गहन सोधकारे में लगे हुए हैं लेकिन जरा सोचिए अगर ये चांद ना हो तो क्या होगा यदि अचानक से चांद गाइब हो जाए तो क्या होगा दरसल सेकरों बर्स बाद चांद को लेकर अब एक ऐसी जानकारी सामने आई है जो बहुत ही हैरान करने वाला है और दिल्चस्प भी है वेग्यानिकों ने इस चांद महिनों के लिए गाइब हो गया था बता दें कि ग्यारवी सदी में यानि की 910 साल पहले चांद अचानक से महिनों तक गाइब हो गया था इसके बाद से लोग किसी विनास की आसंका को लेकर काफरी डर गए थे चुकि उस जब आने में लोग चांद को देखकर ही रा ब्रसेवा के वेग्यानीकों ने दावा किया उन्होंने महिनों तक चांद के गाइब रहने के कारणों का पता लगा दिया यह वेग्यानीकों ने कहा है कि घ्यणह 1904 में आइसलेंड में इस्थित ज्वाला मुखी हेकला में भयानक विस्पोट हुआ था उस विस्पोट से भारी मातरा में सलफर गैस और राख निकली थी यह राख आसमान में तेजी के साथ फैलता चला गया और ठंड का मौसम होने के कारण हवा में घुलकर धरती के वायु म हो गया यही कारण है कि चांद की रोसनी पिर्थवी तक पहुच ही नहीं पाती थी इस कारण से रात के समय में पिर्थवी पर चारो और अंधेरा छाया रहता था चांद के उल्टा होने की अफवा आग की तरफ फैल गई थी इस दावे को लेकर जनरल साइंटिफिक रिपो डेटा का विशलेशन करने के बाद वैज्यानिक इस निसकर्ष पर पहुचे कि ग्यारवी सदी में चांद के गायव होने के पिछे ज्वाला मुखी का विसफोट था मालूम हो कि कई इतिहासकारों ने भी ग्यारवी सदी में कई महनों तक चांद के गायव रहने की बात को इतिहासकारों ने कई जगह पर 11 सदी के 1180 और 1109 साल को विनासकारी वर्ष्ट के रूप में उलेखित किया है। ये बात लिखी गई है कि उस समय धर्ती पर महिनों तक रात में घना अंधेरा रहता था। इतना ही नहीं दिन के समय भी सूरज की हलकी रोसनी ही पिर्थिवी पर आती थी। इंग्लेंड की इतिहासकार से संबंधित इतिहासिक किताब पीटर ब्रोग कॉर्णिकल में इस बात का जिक्र मिलता है कि 1109 में मौसम काफी खराब हो गया था। इसके कारण पेर पौधे भी सुख गये थे। खेतों में फसले बरबाद हो गई थी जबकि गर्मी के मौसम में तापमान माइनस एक डिग्री सेल्सियस तक पहुच गया था। तो दोस्तों आसा करता हूँ कि आपको यह समझ आ गया होगा कि आज से 910 साल पहले चांद अचानक से क्यू गाइव हो गया था। तो आज की हमारी यह वीडियो यहीं तक है अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तिसे लाइक, सेर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपका होस्ट और दोस्ट फैक्ट बशकर आपसे मिलूंगा एक और नए वीडियो में इसी तरह के एक दिल्चस्प टोपिक के साथ जाए हिंद वन्दे मात्राइब।